Hi friends, welcome to Rahul Sharma vlog. मैं हूं आपका बिजनेस दोस्त Rahul Sharma. दोस्तों, आज की वीडियो में फूड बिजनेसेस की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो उसके बारे में बात करूंगा। अगर आप भी उनमें से हैं जो कोई छोटा सा रेस्टोरेंट चलाते हैं, छोटी सी दुकान चलाते हैं, एक ठेला चलाते हैं और आपके मन में ये आता है कि भैया मैं एक ठेले से सौ करना चाहता हूं, एक रेस्टोरेंट से सौ करना चाहता हूं, एक cafe से सौ करना चाहता हूं, बट प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है कि आपके पास शेफ नहीं है और आपका जो शेफ है वो कभी काम छोड़कर चला जाता है, कभी आपके लड़के काम छोड़कर चले जाते हैं। सबसे बड़ी फूड बिजनेस की प्रॉब्लम यह है कि लोग आते हैं, काम सीखते हैं और फिर नौकरी छोड़कर चले जाते हैं। सो अगर आप भी उनमें से एक हैं जो ये सेम प्रॉब्लम को फॉलो कर रहे हैं, फेस कर रहे हैं, सो आज की वीडियो में आपकी इस प्रॉब्लम का बहुत सिंपल सा समाधान दूंगा। आप में से बहुत सारे लोगों को पता है कि मैं मैकडॉनल्ड्स में एज अ असिस्टेंट मैनेजर काम कर चुका हूं और एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने के बाद, एक बहुत बड़ी फूड चेन में काम करने के बाद मैंने बहुत कुछ सीखा है जो मैं अपनी बहुत सारी वीडियोस में आपको बता चुका हूं। बहुत सारी वीडियोस में आपको मैं फूड बिजनेस की कुछ अंदर की बातें भी बता चुका हूं, जिसके बाद आप लोगों के फूड बिजनेस में बहुत हेल्प हुई है। बट आज की वीडियो में जिस बहुत ही ये गंभीर टॉपिक टॉपिक है जिसके बारे में लोग मेरे से बार-बार पूछते हैं, मेरे कमेंट सेक्शन में आपके बहुत ज्यादा कमेंट आते हैं कि भैया शेफ नहीं मिलता और अगर मिलता है तो नौकरी छोड़कर चले जाता है। सो यहां पर मैं आपको सिर्फ वीडियो की शुरुआत में एक चीज कहना चाहूंगा कि आपको अपने बिजनेस को शेफलेस मॉडल पे कन्वर्ट करना है। अब शेफलेस मॉडल क्या होता है ये मैं आपको पहले बता देता हूं, और मैं ना बड़े आराम के साथ में इस वीडियो में आपको कुछ काम की बातें सिखाना चाहता हूं, समझाना चाहता हूं। सो अगर आपके पास टाइम है और आप कोई बिजनेस डेफिनेटली करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं जानता हूं जो नॉलेज की वीडियोस होती हैं, जो काम की वीडियोस होती हैं, उनको लोग कम पसंद करते हैं, बट एंटरटेनमेंट की वीडियोस को, टाइम वेस्ट करने वाली वीडियोस को आप भरपूर समय देते हैं, बड़े आराम से बैठकर देखते हैं। कितने भी काम आपके पड़े हो, आप अपने वर्क को छोड़कर भी उन वीडियोस को देखते हैं एंटरटेनमेंट के लिए। और एंटरटेनमेंट, फन, एंजॉयमेंट अपनी जगह है और अर्निंग अपनी जगह है, तो दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। मैं आपको ये नहीं कहता कि आप एंटरटेनमेंट कॉमेडी वीडियोस मत देखो, आप ज़रूर देखो, बट काम की वीडियो देखना भी बहुत ज़रूरी है जिससे आपको फ्यूचर में लाभ मिल सकता है। सो यहाँ पर आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि एक दुकान से सौ दुकान करने का जो ये सपना है आपका, वो पूरा करना अगर आप चाहते हो तो आपको आज से ही अपने बिजनेस को शेफलेट, शेफलेस मॉडल पे कन्वर्ट करना शुरू करना है। अब शेफलेस मॉडल होता है आपका बिजनेस एक ऐसी कैटेगरी में हो जहां पर बिना शेफ के भी आपका बिजनेस एज गुड एज चल सके जो शेफ के साथ चलता है। सो, यहां पर मैं आपको पहले समझाता हूं कि मैकडॉनल्ड्स कैसे काम करता है एंड उसको समझने के बाद आपको अपने बिजनेस को कैसे कन्वर्ट करना है, क्या चेंजेस करने हैं, उसके लिए आपका दिमाग खुल जाएगा। देखो, आप लोगों को लगता होगा कि यार मैंने बर्गर का ऑर्डर दिया और विद इन सिक्सटी सेकेंड बर्गर मेरा बन के आ गया। सो, ऐसा नहीं होता कि सारी चीज उसी टाइम बनती है। बर्गर बनने का सिंपल सा प्रोसेस आपको बताता हूं। सबसे पहले बन के पैकेट फाड़ेंगे, बंस को ये टोस्टर में डालेंगे। कोई ऑयल फ्राई बन को नहीं करते हैं क्योंकि आजकल लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं। सो सबसे अच्छी बात यहां पर सिर्फ बर्गर को टोस्ट किया जाता है और यहाँ पर इन्होंने बटर पेपर निकाल लिया। बटर पेपर में आराम के साथ में बहुत सिंपल तरीके से बर्गर बन जाएगा। अब टोस्टर से जैसे ही बन आ जाएगा, ये क्राउन और हील आ चुकी है। अब क्राउन जो बड़ा वाला पार्ट होता है उसको कहते हैं और हील जो नीचे का पार्ट है उसको कहते हैं। अब क्राउन और हील को यहाँ पर बटर पेपर में रखा और जो भी मेयोनीज है वो डलेंगी यहाँ पर, जैसे उन्होंने मस्टर्ड और टोमेटो सॉस डाल दिया और अलग अलग तरीके के मेयोनीज आप डाल सकते हैं। इसके अलावा आपका चॉप्ड अनियन या ये जो भी आपको डालना है सैलेड वो आप डाल सकते हो और प्रोसेस के अकॉर्डिंग होगा ये कि कौन से बर्गर में क्या क्या जाएगा, कौन से में अनियन जाएगा, कौन से में लेटस जाएगा। और अगर विद चीज़ है तो चीज़ डालोगे आप। और उसके बाद ये जो होल्डिंग कैबिनेट है यहाँ पर 20 मिनट तक टिक्की को फ्राई करने के बाद या ग्रिल करने के बाद रखा जाता है। इसका टेम्परेचर मेरे ख्याल से 180 टू 200 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। बस टिक्की को चीज़ के ऊपर रखा और इसको इस तरीके से बहुत सिंपली रैप करा और बर्गर रेडी हो गया। एक बार फिर से दिखाता हूँ जो बॉक्सेस वाले बर्गर्स होते हैं। बस बंस को टोस्ट किया, टोस्ट करने के बाद बड़े आराम से आप बॉक्सेस के ऊपर रखेंगे, मेयोनीज डालेंगे और अलग अलग बर्गर्स में अलग अलग मेयोनीज जाएगी। मैं आपको बस प्रोसेस बता रहा हूँ। अनियन डालोगे आप, पिकल डालोगे या लेटस डालना है या चीज़ डालना है, एलापिनोज डालने हैं, जो भी आपको सैलेड डालना है वो आप डाल सकते हो। और सेम उतना ही जाएगा जितना हर बर्गर में जा रहा है। दो देखो लेटस वो डाल दिए, पिकल और चीज़ डाल दी चार स्लाइसेस, ये विद चीज़ एक्स्ट्रा चीज़ है इसलिए चार स्लाइसेस गई हैं। उसके बाद सिर्फ आपको अल्ट्रा हीट कैबिनेट जो कि इसका नाम है यूएचसी, उसमें से आपने बस टिक्की निकाली, टिक्की रखी और उसके बाद बस आ, हील को रख दिया ऊपर और डब्बे को बंद किया और आपका बर्गर रेडी हो गया। Simple process. हर एक जो दुकान लगाता है, रेडी लगाता है, वो पहले प्री प्लानिंग करते हैं, प्री प्रिपेयर करते हैं चीज़ों को। आप देखते होंगे आप मोमो वाले के ठेले पे भी जाते हैं ना, फटाफट ऐसे करता है और आपको तुरंत मोमोज दे देता है, तुरंत स्प्रिंग रोल दे देता है, क्योंकि उसने पहले से रॉ बनाकर रखा हुआ है। फ्राई करा, कट किया, आपको दे दिया। आप नूडल्स मांगते हैं, वो तुरंत बना देता है, क्योंकि उसके पास चॉप करा हुआ सब कुछ रखा है। तो आपको लगता होगा यार इतना सिंपल है, लेकिन वो सिंपल होता नहीं है। बैक एंड पे बहुत सारी चीजें चल रही होती हैं। सो मैकडॉनल्ड्स की अगर बात करूं तो जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं वहां पर कोई भी चीज पूरी उसी समय प्रिपेयर नहीं होती, एंड किसी भी food business में सारी चीज उसी टाइम प्रिपेयर नहीं होती जब ऑर्डर आता है। ऑर्डर आने से पहले बहुत सारी प्री प्लानिंग हो जाती है, प्री प्रिपरेशन हो जाती है। सो अगर मैं बात करूं प्री प्रिपरेशन की, तो मैकडॉनल्ड्स में क्या होता है, आपने देखा होगा इतना ज्यादा खुली चीजें नहीं होती। उनकी टिक्की कहीं से आ रही है, उनके बंस कहीं से आ रहे हैं, उनकी मेयोनीज कहीं से आ रही है, उनका क्रीमर कहीं से आ रहा है, बहुत सारी चीजें हैं। सो वो अलग अलग वेंडर से आती हैं। मैकडॉनल्ड्स क्या करते हैं, मैकडॉनल्ड्स के स्टाफ क्या करता है, उन सबको असेंबल करता है, हर अलग अलग चीज को एक बर्गर का फॉर्म देता है और उसके बाद उसको वो सेल करते हैं। अब यहां पर ये जो काम है ना, आप समझो अलग अलग सप्लायर से चीजें मिल गई, अब असेंबलिंग का जो काम है वो कोई भी कर सकता है। बारहवीं पास करा हुआ लड़का भी कर सकता है, दसवीं पास करा हुआ लड़का भी कर सकता है। सो, मैं यहां पर आपको समझाना सिर्फ इतना चाहता हूं कि अगर आपका कोई भी बिजनेस है तो आप क्या कर सकते हो, उसकी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट रख सकते हो छोटी सी। food business की अगर मैं बात करूं, जैसे मैकडॉनल्ड्स की टिक्कियां कहीं बनती हैं, इससे दो फायदे होते हैं। सबसे पहला फायदा ये होता है कि आपकी रेसिपी कोई चुरा नहीं सकता, आपकी रेसिपी कोई कॉपी नहीं कर सकता, क्योंकि आपकी टिक्की कहीं और बन रही है।
मैकडॉनल्ड्स इतनी बड़ी फूड चेन है, आज तक मैकडॉनल्ड्स की कॉपी क्यों नहीं कर पाया कोई? हाँ ठीक है, बहुत सारे ऐसे बर्गर आउटलेट्स ओपन हुए हैं, चलते हैं, लेकिन वो उस उस लेवल तक नहीं पहुंच पाए जिस लेवल पे ऑलरेडी मैकडॉनल्ड्स खड़ा है। तो वो क्यों? क्योंकि मैकडॉनल्ड्स की जो यूएसपी है, मैकडॉनल्ड्स की जो रेसिपीज हैं, उनको कोई ट्रैक क्रैक नहीं कर पाया और उनको कोई कॉपी नहीं कर सकता। सो यहां पर मैंने आपको सिर्फ इतना बोला कि अगर आपके पास शेफ रखा है आपने, तो आप उस तरीके से काम करो, अपने शेफ के साथ बैठकर मीटिंग करो, उससे बात करो कि ये ये चीज़ है, हमें ऐसे प्रिपेयर करनी है, मुझे पूरा लिस्ट बनाकर दो क्या क्या सामान चाहिए और कितनी कितनी क्वांटिटी में जाएगा। समझो पहले, आप अगर मान लो बर्गर का एग्जांपल लेते हैं तो टिक्की बनाने के लिए आप शेफ रखो और उसको सिर्फ टिक्कियां बनाने पर लगा दो और वो टिक्की बनाने का पूरा प्रोसेस आप समझ लो, ताकि वो शेफ जब नौकरी छोड़कर जाएगा तो कोई भी वो काम कर सके। लेकिन ये सब कुछ बनने के बाद जब आपके रेस्टोरेंट में आ रहा है, सो उसको फ्राई कर कर बर्गर की फॉर्म देना वो कोई भी कर सकता है। और जो उसको फॉर्म दे रहा है बर्गर की, उसको एक्चुअल में नहीं पता कि इंग्रेडिएंट्स में उसने क्या डाला हुआ है, टिक्की कैसे बनी हुई है। सो आपकी रेसिपी एक तो चोरी नहीं होगी, और दूसरा काम ये है कि आपको शेफ से डर कर नहीं रहना पड़ेगा। आपको ये नहीं होगा कि अगर ये शेफ नौकरी छोड़कर गया तो मेरा धंधा बंद हो जाएगा। ये चीज़ हो गई क्योंकि आपने प्रोसेस बिल्ड कर रखा है। इसी तरीके से आप कोई भी बिजनेस ले लो, आप देखो बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज है, इंडिया के बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स हैं जो आज आउट ऑफ कंट्री भी चल रहे हैं और बहुत अच्छे चल रहे हैं, क्योंकि उन्होंने वो प्रोसेस बिल्ड कर लिया है, वो स्टैंडर्ड मेंटेन कर लिया है। आप हल्दीराम के किसी भी स्टोर में चले जाओ, आप राज कचौरी खरीद लो, आपको हर हल्दीराम के स्टोर पे सेम राज कचौरी का टेस्ट मिलेगा, क्योंकि उनके जो मसाले हैं, उनकी जो चटनी है, उनकी जो चीज़ें हैं, उनकी जो ट्रेनिंग है, उनकी जो रेसिपी है, उनका जो मेकिंग प्रोसेस है, वो सब सेम है। एक और चीज़ जो हम लोग करते हैं अपने स्टार्टिंग में बिजनेस की, जब हम अपने बिजनेस को बड़ा करने लगते हैं, हम ट्रेनिंग पे तो फोकस ही नहीं करते हैं। मैकडॉनल्ड्स क्या करता है, जब भी किसी को हायर करता है उसको पूरी ट्रेनिंग देता है, तीस दिन की, पंद्रह दिन की, बीस दिन की, ऑन द जॉब ट्रेनिंग. मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आपको ट्रेनिंग के लिए स्पेशली उनको अलग बुलाना है, अलग से नहीं, ऑन द जॉब ट्रेनिंग भी होती है। जो लोग ऑलरेडी आपके यहाँ पर काम कर रहे हैं, नए एम्प्लॉय के आते ही वो लोग उसको सिखा देंगे। ये क्यों होता है मैं आपको बताता हूँ। इससे एक तो रोटेशन चलता रहता है स्टाफ का, कोई छोड़कर जाएगा जो नया आया उसको काम आ चुका है। और काम यहां पर मैं आपको कह ही नहीं रहा हूं कि उसको डीप इंफॉर्मेशन देनी है, असेंबलिंग करनी है, जो रॉ मटेरियल आए उनको बस मिलाकर एक फिनिश्ड प्रोडक्ट रेडी करना है, तो वो कोई भी कर सकता है। सो बस इसलिए आपको ट्रेनिंग्स देनी पड़ती है, ट्रेनिंग पे बहुत ज्यादा फोकस करना पड़ता है। एक अच्छी ट्रेनिंग आपका एक अच्छा एम्प्लॉय बनाती है और एक अच्छा एम्प्लॉय आपके दस अच्छे कस्टमर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। सो मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी बोला है, happy employee is equal to happy customer. So आपका एम्प्लॉय खुश है तो आपके कस्टमर भी खुश हो जाएंगे। सो इसीलिए उनको खुश रखो, एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दो और फिर आप अपने food business में कभी फेल नहीं होगे। बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जिन्होंने food business शुरू करा एंड वो फुल्ली डिपेंडेंट होते हैं कि भैया शेफ ही काम करेगा, मैं तो बस गल्ले पे बैठ के पैसे काटूंगा। सो वो कुछ टाइम तक ही आप काट काट पाओगे, अपने शौक को आप कुछ टाइम तक ही पूरा कर पाओगे और उसके बाद आपका बिजनेस नहीं चल पाएगा जिस दिन वो आपका शेफ नौकरी छोड़कर चला गया। सो जिस दिन आपके माइंड में सिर्फ इतना है ना कि मेरे को अपने बिजनेस को बड़ा करना है, आपका विजन है आपको एक रेस्टोरेंट से दस करने हैं, सौ करने हैं, तो फिर आपको एक प्रोसेस बिल्ड करना है। देखो आप पढ़े लिखे हो, मैं नहीं समझता कि आपका शेफ बहुत नॉलेज रखता है, आपने हो सकता है कम पढ़ा लिखा शेफ रखा है, लेकिन उसको महारत है चीजें बनाने में, तो उसकी स्किल को आप यूज कर सकते हो और अपने बिजनेस को मल्टी मिलियनर कंपनी बना सकते हो। बट आपको ये पता होना चाहिए कि आपको करना क्या है। सही रिसोर्सेज को सही जगह जब इस्तेमाल करोगे तो आप बहुत आगे जाओगे। हमें पता है हमारा शेफ काम अच्छा करता है, हमने उसको बस कोलू का बैल बना के रखा हुआ है, बस वो आ रहा है as it is regular basis पे सेम काम कर रहा है, आपने कोई इंपॉर्टेंस नहीं दी उसको, आपने उससे उसकी अंदर की वो डिटेल्स नहीं जाननी चाहिए जो उसने 10 साल का एक्सपीरियंस लिया है वो आपने नहीं हासिल किया, तो फिर आपको लगता है कि आप एक बहुत बड़ा बिजनेस बना पाओगे। नहीं, आपको एक बेसिक नॉलेज है और उसको एक प्रैक्टिकल नॉलेज है। सो किताबों में पढ़े हुए ज्ञान से ज़्यादा प्रैक्टिकल जो काम करके ज्ञान हासिल किया होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोग कम पढ़े लिखे होते हैं लेकिन उनको किसी फील्ड का एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा होता है कि उनको हराने वाला पैदा नहीं होता, फिर वो मार्केट में मोनोपोली क्रिएट कर देते हैं। लेकिन किताबी ज्ञान भी बहुत ज़रूरी है और प्रैक्टिकल ज्ञान भी बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आपको दोनों लेना है, हो सकता है आपको किताबी ज्ञान बहुत अच्छा है, आप मैनेजमेंट बहुत अच्छा कर सकते हैं और जो आपका स्किल्ड एम्प्लॉय है उसको बनाने का बहुत अच्छा नॉलेज है, सो आप दोनों को क्लब कर सकते हैं, उसके साथ मिलकर आप पूरा प्रोसेस बना सकते हैं कि यार ये टिक्कियां बस तैयार करनी है और ऐसे प्रोसेस से तैयार करनी है जो कि ये टिक्की हर बार सेम बने। तो वो आप बना सकते हो कि भैया 10 किलो आलू से अगर हम आलू की टिक्की बनाते हैं तो उसमें हमें 1 किलो मटर डालना है, धनिया पाउडर डालना है इतना, हल्दी डालनी है इतनी, पूरा प्रोसेस आपने कुक के साथ बैठकर डिजाइन किया। तो अब आपको लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़ेगा लाइफ में? नहीं, आपके पास पूरा रेसिपी है, आपके पास पूरा मेजरमेंट है कि कौन सी चीज़ कितनी डलने वाली है और उस टिक्की में आपको किस तरीके से पूरा प्रोसेस है वो सब आपके पास है। सो, मैं आपको हमेशा ये कहता हूँ कि छोटा बिजनेस स्टार्ट करने का मतलब ये नहीं कि आप जिंदगी भर वही छोटा बिजनेस करते रहेंगे। मैं हमेशा कहता हूँ छोटा बिजनेस करो लेकिन सोच अपनी बड़ी रखो, आप एक दिन बड़े आदमी जरूर बनोगे। लेकिन लोग क्या करते हैं, ये बात मेरी सुन लेते हैं कि हाँ छोटे से शुरू करना है, लेकिन वो ये कभी नहीं सुनते कि हाँ छोटे से इसको बड़ा भी करना है। Always think big but start from small. तो छोटा शुरू करने का मतलब ये नहीं है कि आपको छोटे पे स्टक होकर रहना है, आपको अपने हाथ पैर तुरंत ऐसे ऑक्टोपस की तरह फैलाने हैं ना, जब आपको मार्केट में नाम हो जाए थोड़ा सा, कि लोगों को समझ ही ना आए कि ये बंदा कर क्या रहा है। और आपकी बैकएंड पे जो चीजें चल रही हैं वो बिल्कुल शॉर्टेड होनी चाहिए। लोग बिजनेस को एक्सपैंड करने की जल्दी में अपने रेस्टोरेंट की franchise देने के चक्कर में वीडियो डलवा देंगे यूट्यूब पे और प्रमोशन करवा देंगे और franchise आ भी जाएंगी, लेकिन जितनी तेजी से आपको franchise मिलेंगी उतनी तेजी से आपके स्टोर्स बंद होंगे और जल्दी धंधा बड़ा करने के बजाय आपका धंधा जल्दी चौपट हो जाएगा।
सो, इसलिए बैकएंड प्रोसेस जो है वो बिल्कुल शॉर्टेड होगा ना जिस दिन, उस दिन आप जब अपने बिजनेस को फ्रेंचाइजेस पे कन्वर्ट करने लगोगे, आपके बिजनेस यूं चुटकियों में आगे बढ़ता जाएगा और आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ेगा और कोई समझ भी नहीं पाएगा कि ये बंदा कर क्या रहा है। फ्रेंचाइजेस पे अपने बिजनेस को कन्वर्ट करने के लिए आप एक साल, दो साल, तीन साल लगा लो, लेकिन प्रोसेस एकदम क्लियर कर लो ताकि आपको बाद में दिक्कत ना आए। आपने एक साल के अंदर फ्रेंचाइजेस पे कन्वर्ट करना शुरू कर दिया, आपके खुद के जो प्रोसेस है वो शॉर्टेड नहीं है, सो आपका बिजनेस बंद हो जाएगा। सो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं, क्योंकि बिजनेस एक खून पसीने की मेहनत और खून पसीने के कमाई को लगाने के बाद बनता है। ये बहुत सिंपल और बहुत ईजी चीज नहीं है कि इसको कोई भी कर लेगा, है ना। मैं मैं जानता हूं बहुत सारे ऐसे लोग जो बहुत परेशान होते हैं अपनी मेहनत की कमाई लगाने के बाद, और जब बिजनेस नहीं चलता वो तड़पते हैं, वो हर वो मुमकिन कोशिश कर लेते हैं बट नहीं चल पा रहा होता, क्योंकि जिस टाइम पे उनको मेहनत करनी चाहिए थी उस टाइम पे उन्होंने मेहनत नहीं करी। तो इसलिए सही समय पर सही डिसीजन, सही समय पर सही एक्शन आपके बिजनेस को बहुत ऊंचाइयों तक ले जा सकता है। सो कभी भी वेट मत करो किसी का, जब आपको कोई चीज लगती है ये होनी चाहिए मेरे बिजनेस में, जस्ट do it. सो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो में कुछ भी सही लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन है अपने बिजनेस को ऑटो पायलट पे कन्वर्ट करने में, अपने बिजनेस को फ्रेंचाइजीज में कन्वर्ट करने के लिए, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उसका जल्द से जल्द आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली एक प्रॉफिटेबल बिजनेस वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।